पोहे के तो आप लोगों ने बहुत सारी रेसिपीज़ बनाए होंगे और आज मैं आप लोगों के साथ पोहे के एक और न्यू रेसिपी शेयर करने वाली हूँ, जिसका नाम है Poha Veggie Roastie. इसे बनाने में आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा, झटपट से बनकर रेडी हो जाता है। और सबसे बड़ी बात तो ये है कि ये बहुत ही हेल्दी है और खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। तो चलिए Poha Veggie Roastie बनाना शुरू करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए। Poha Veggie Roastie बनाने के लिए सबसे पहले हमें चाहिए होगा पोहा। तो मैं यहाँ पे दो कप पोहे ली हूँ, आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिए, आपको जितना बनाना है उसके अनुसार। इसके बाद हम इस पोहे को धो लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे साफ पानी से दो बार धो ली हूँ और अब हम इसे मिक्सर में पीसेंगे। तो इसे अच्छे से हमें पीसना है। तो यहाँ पे मैं मिक्सर का जार ली हूँ, इसमें हम धोए हुए पोहे को डालेंगे और इसके बाद हम इसमें ऐड करेंगे एक कटोरी सूजी। तो यहाँ पे देखिए छोटी कटोरी से मैं भरकर नहीं, थोड़ा सा कम सूजी ली हूँ, तो आप अपने अकॉर्डिंग ले लीजिएगा। और इसके बाद हम इसमें डालेंगे नमक। तो नमक आप अपने टेस्ट के अनुसार डालिए। और फिर हम इसमें डालेंगे सूखा हुआ मेथी का पत्ता, इस तरीके से क्रश करके हम इसमें डालेंगे। आप मेथी के जगह धनिया का पत्ता भी डाल सकते हो, मैं मेथी का पत्ता डाली हूँ, मेथी का फ्लेवर बहुत ही टेस्टी आता है। इसके बाद हम इसे अच्छे से पीस लेंगे। तो यहाँ पे देखिए मैं इसे अच्छे से पीस ली हूँ सूजी और पोहे को। इसके बाद हम इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। ध्यान रखिएगा इसमें हमें पानी बिल्कुल भी ऐड नहीं करना है। इसके बाद हम इसमें डालेंगे आधा नींबू। तो आप नींबू की जगह दही भी डाल सकते हो, मैं नींबू डाल रही हूँ, आप चाहो तो दही भी इसमें ऐड कर सकते हो। नींबू डालने के बाद हम इसे हर तरफ से अच्छे से मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद हम इसमें ऐड करेंगे वेजिटेबल्स। तो यहाँ पे देखिए धनिया का पत्ता, लहसुन, अदरक, प्याज और हरी मिर्च, ये सारा कुछ मैं इसमें डालने वाली हूँ। आप अपने अकॉर्डिंग आपको जो भी पसंद है आप इसमें डाल सकते हो। इन सबको डालने के बाद हम इसे हर तरफ से अच्छे से मिला लेंगे। इन सबको डालने के बाद भी आपको इसमें पानी बिल्कुल भी नहीं डालना है। ये रेसिपी आपके लिए बहुत ही इजी रेसिपी है और सबसे बड़ी बात तो ये है कि मैं उन सारी चीज़ों से बना रही हूँ जो कि आपके घर में हमेशा अवेलेबल होते हैं। तो चलिए अब हम इसे अच्छे से मिला लेंगे। तो इसे अब हम पकाएंगे पैन में। आप पैन के जगह तवे पे भी पका सकते हो। इसमें मैं अभी डाली एक चम्मच तेल और स्पैचुला से इसे फैला देंगे। फिर हम एक एक चम्मच करके इस पर डालेंगे और इसे अच्छे से फैलाने के बाद हम एक चम्मच तेल और डालेंगे। फिर हम इसे ढक कर पकाएंगे।
तो यहाँ पे देखिए ढक कर मैं लो फ्लेम पे दो मिनट तक पकाई हूँ। आप इसे ढककर एक बार ज़रूर पकाइएगा। उसके बाद हम इसे स्पैचुला की हेल्प से दूसरी साइड पलट लेंगे। तो ये देखिए, ये परफेक्ट नीचे से पक चुका था। तो अब हम इसे पलट कर दूसरे साइड भी अच्छे से पका लेंगे। तो बस इसी तरीके से हमें पोहा वेजीज रोस्टी को उलटते पलटते हुए दोनों साइड से अच्छे से पकाना है। तो ये लीजिए, ये दोनों साइड से अच्छे से पक चुका है, बट इसे थोड़े टाइम के लिए और पका लेंगे उलट पलट के अच्छे से, तो बनकर हो जाएगा ये रेडी। तो सबसे बड़ी बात ये है कि ये बनाने में आपको बिल्कुल भी टाइम नहीं लगेगा। Poha Veggie Roastie आप अपने बच्चों को टिफ़िन में भी बनाकर दे सकते हो सुबह सुबह, क्योंकि सुबह सुबह बनाने में ज़्यादा झंझट पसंद नहीं है किसी को भी, तो सोचते हैं कि जल्दी में क्या बने, तो आप Poha Veggie Roastie बना के अपने बच्चों को टिफ़िन में दे सकते हो। ये बहुत ही हेल्दी भी होता है। तो ये लीजिए, Poha Veggie Roastie बनकर रेडी है। तो इसे मैं दो भाग में कट कर लेती हूँ, आप ऐसे भी ले सकते हो। मैं इसे दो पार्ट इसलिए कर रही हूँ, मैं इसे एक ट्रे में रख रही हूँ। तो ये देखिए, मैं इसे सर्व कर रही हूँ टमाटो केचप के साथ। आप इसे धनिया का पत्ता का चटनी पीस कर उसके साथ भी खा सकते हो, या फिर पुदीने की चटनी के साथ, या फिर इमली की चटनी के साथ, जो भी आपको अच्छा लगे आप अपने अकॉर्डिंग ले सकते हो। तो ये लीजिए, Poha Veggie Roastie बनकर रेडी है। और अब मैं आपको इसे तोड़कर भी दिखा देती हूँ। ये देखिए, ये दोनों साइड से और अंदर से भी परफेक्ट पका है। और आप इसे केचप के साथ खाइए तो ये खाने में बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है। यकीन मानिए, आप इस रेसिपी को एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि कैसा लगा आप लोगों को Poha Veggie Roastie की रेसिपी। तो उम्मीद करती हूँ कि आपको Poha Veggie Roastie की रेसिपी पसंद आई हो। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। मिलती हूँ नेक्स्ट रेसिपी के साथ, तब तक के लिए bye, take care, thanks for watching.